या मंदी करके जाऊं। अब ये एक वर्डिक्ट फेड का ऐसा होगा जो कि सिर्फ Nifty Nifty bank को नहीं, Nifty IT को प्रभावित करेगा। Now taking into picture Nifty IT, पहले बात करते हैं Nifty पर। हमने शुक्रवार को लो से एक स्ट्रॉन्ग पुल बैक भी दिया और कल रिट्रेस भी हो गया। That means हम कहीं ना कहीं एक न्यूट्रल ट्रेजेक्टरी में जा रहे हैं। इस इवेंट के मद्देनजर Nifty कहाँ खड़ा है, कितना खोकर कितना पाकर और क्या करके जाना चाहिए यहाँ पर, आपकी अप्रोच क्या रहेगी?
फिर मेरी अप्रोच बहुत सिंपल है। मेरी एक बेसिक अप्रोच ये है मार्केट में कि मार्केट में इस समय शॉर्ट्स काफ़ी हैं और मार्केट में इस समय एक लोस को मार्केट ने प्रोटेक्ट किया है। अब अनलेस फेड की तरफ से कोई बहुत बड़ा शॉकर आ जाए, मुझे लगता है मार्केट बहुत ज़्यादा यहाँ से गिरेगा नहीं। और बीच बीच में क्या होगा, जैसे आज का लो है फॉर एग्जांपल, आज का लो कल के लो से थोड़ा सा नीचे, ज़्यादा नीचे नहीं है, थोड़ा सा नीचे है। लेकिन एक चीज़ जो आज Nifty ने की है, जो हमने सुबह सुबह डिस्कस किया था, हमारा फर्स्ट बेस क्या था 19,028 का, अभी भी उसको तोड़ा नहीं है हमने, इंटरडे में तोड़ा है लेकिन हम उसके आसपास ही हैं 19,028 का, और सेकंड बेस को तो हमने बिल्कुल टच भी नहीं किया। तो मेरा ये मानना है कि प्राइस एक्शन जो मिड कैप्स में है, प्राइस एक्शन जो ओवरऑल है, कि एक बड़ा सपोर्ट जोन है आपका 18,926 से 18,940। अब देखिए इसमें इशू क्या है, सपोर्ट जोन जो है आपका वो स्टॉप लॉस जो है आपका वो इंटरडे में काम कर सकता है। तो मैं ये कहूँगा कि अगर आप डेढ़ घंटे के लिए ट्रेड ले रहे हैं तो आप लॉन्ग करें और वो 18,926 का स्टॉप लॉस लगा दें अगर आप रिस्क टेकर हैं। लेकिन अब ये इंटरडे में आप कर सकते हैं। अगर आप लॉन्ग कैरी करना चाहते हैं तो क्या करें, अगर आप लॉन्ग कैरी करके जा रहे हैं, अगर आपको लगता है कि नहीं मैं तो करूंगा ही करूंगा फेड वाला इवेंट प्रीएम्प्ट, मुझे बाद में ट्रेड नहीं होगा मुझसे, तो फिर आप अपने आप को हेज करके जाएं एक पुट के साथ। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हम सेकंड जो सपोर्ट लेवल है, जो बड़ा सपोर्ट लेवल है, उसके थोड़ा ही ऊपर है, मार्केट में शॉर्ट्स हैं, और देखिए अगर ये टूट गया तो मार्केट में बड़ी डिक्लाइन भी आएगी, इस चीज़ से मैं वाकिफ़ हूँ, लेकिन हर चीज़ प्रोबेबिलिटी का गेम होता है मार्केट में। इस समय हायर प्रोबेबिलिटी इवेंट क्या है, मेरे ख्याल से इस समय हायर प्रोबेबिलिटी इवेंट मार्केट का अपसाइड में, क्योंकि हर कोई डरा हुआ है कि फेड क्या करेगा, और बॉन्ड यील्ड ये सब जो है वो एक तरीके से आपको दबा के रखे हुए हैं और शॉर्ट पोजिशनिंग इतनी है। तो मेरा व्यू ये है कि एक स्टॉप के साथ आप लॉन्ग करें, और अगर आप ऑब्वियसली ओवरनाइट में स्टॉप नहीं रख सकते तो इसके लिए आप हेज करें। ये।